लेगो फ्रॉम स्नेल्स लौ आप क्या निकाल लिया आपने मियू निकाल लिया अब हम पहली बार थिन प्रिंट का मतलब कितना होगा तीन डिग्री चार डिग्री पांच-छे साथ तक आप लगा सकते हैं यह आपको एंगल क्लियरली देगा वह तीन डिग्री एंगल है चार करी तो आप बिल्कोल जाएगा निमरीकल वैली नहीं लिखाव भी नहीं तब भी आप यूज कर सकते हैं अगल की थर्टी फॉर्टी फाइव याज सिक्स्टी और तब भी आप थिन प्रिंट का एप्रॉक्सिमेशन लगा रहें तो फिर कैसे सब्सक्राइब कर लिखना तो अगर तरी डिगरी बहुत कम लें तो फिर आप लगा उसमें यह आपका साइन वाइट वेरी स्मॉल ठीक है साइन डेल्टा फ्लास एवाई टू अल्सो वेरी गोल डेल्टा एम प्लास केपिटल इवाई तू अब आप क्या करोगे बहुत इंगल स्मॉल जे सारे तो से म्यू किसक्रें को आपने साइन को अठादिए तो आपका क्या आजाएगा डिल्टाइम प्लस एवाई टू अपॉन एवाई टू कड़ गया तो मिनीमम एंगल आप डेविएशन की वैल्यू कितनी आएगी व्यू माइनस वन इंटू यह फॉर्थ फार्मूला है प्रिस्म का जो सबसे ज़्यादा यूज होने वागी ठीक ह यह फिर फिर आपने थर्टी डिग्री फ्रवक्री फार्मूला लगाकर रहें कर गया नेगी करना ठीक है यह फॉर्टी डिग्री किनीमम यू-1 इनिकल कि ठीक है तो यहां तक कोई conclusion बिटा किसी भी बच्चे को बताई यह बहुत बेसिक यह था बोर्ड की लिए था बिसिकली पूरा प्रिशन सब बोर्ड में भी आते हैं मिनिवम डिविएशन का ठीक है और वन प्लस और टुए यह सब निमेरिकल भी आते हैं समेट्री वाली बाद वाला नहीं करता है यह मैंने यहां पर ज्यादा लिखी भी नहीं है अगली अगले लेक्चर पर लिखी है ठीक है कि यह प्लॉट क्या है अंसमेट्री को